क्लास टू हिंदी पाठ पुटिं पाठ का नाम है बकरी का बच्चा और बहेरिया एक जंगल के पास एक बकरी रहती थी उसके तीन बच्चे थे बकरी जहां भी जाती बच्चे उसके पाथ जाती एक दिन बकरी अपने बच्चों से कहा आज में जंगल जा रही हूं तुम सब घर पर रहो बकरी का सबसे छोटा बच्चा बहुत सरारती था वह चुप्टे से अपने मां के पीछे पीछे चला गिया वहां हरी हरी पतियां खाने लगे नाले के किनारे एक भेरिया पानी पी रहा था उसने बकरी बच्चे को देखा वह धीरे धीरे पास आकर बोला कहो बिटे क्या कर रहे हो भेरिये को देखकर वह डर गया मैं भी आज भूखा हूं मैं तो आज तुम्हें खाऊंगा डरते डरते उसने उत्तर दिया मामा मैं तो अभी फुटा हूं बकरी का बच्चा अपनी जान बचाने का उपाए सूचने लगा उसने भेरिये को कहा मामा पहले मुझे गाना सुना दो फिर मुझे खा लेना भेरिये ने कहा पर मुझे गाना नहीं आता नहीं नहीं आप बहुत अच्छा गाते हैं यह सुनकर भेरिया बहुत खुस हुआ उसने आँखें बंद करके गाने लगा उसकी आवाज को गारी कुटों ने सुन लिया वे सभी वहां पहुँच गया कुटों की आवाज सुनकर भेरिये ने आखे खोली कुटों ने भेरिये को पकगे बकरी का बच्चा तेजी से घर भाग गया क्षब स्टों का बच्चा तेजी से भाग बंद कर दो ने तेजी से घर वे पन में जाए ख़िए झाखें लिया क्रिए्या भेरिये आप बंद का जाई बंद कि आवाज तेजी से वे से बंद करेने का बंद diabetes